वाड़ी शहर ट्रांसपोर्ट हब है। यहाँ पर सैकड़ों वाहनों का आवागमन होता है। वाड़ी नाके से लेकर आठवां मील तक अमरावती राजमार्ग किनारे अवैध पार्किंग का जमघाट है।
इसे हटाने के लिए पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने बैठक लेकर राजमार्ग का अतिक्रमण और अवैध पार्किंग को हटाने के आदेश दिए हैं, लेकिन आयुक्त के दिए आदेश का कहीं पर भी पालन होते दिखाई नहीं दे रहा है। अमरावती राजमार्ग पर कार शोरूम के पास भारी मात्रा पर कारों की अवैध पार्किंग लगती है, जिसके कारण दुर्घटना भी हुई है। इस पर एमआईडीसी यातायात पीआई सुनील गांगुर्दे कार्रवाई क्या नहीं करते, यह सवाल नागरिकों ने किया। वहीं नाका नंबर 10 से लेकर आठवां मील तक सड़कों किनारे आज भी अवैध पार्किंग का जमघट लगता है। सामान भरने वाले दुकानदारों की गाड़ियों पर कार्रवाई तो होती है, लेकिन सैकड़ों गाड़ियां आज भी खड़ी रहती हैं, उस पर कार्रवाई नहीं होती। बताया गया कि राज्यपाल का दौरा होने से वाहनों पर कार्रवाई का अभियान चल रहा है, लेकिन यह अभियान हमेशा के लिए क्यों नहीं चलता, यह भी सवाल यातायात पीआई पर उठ रहा है। सूत्रों ने बताया कि अवैध पार्किंग से यातायात पुलिस अपने हाथ गीले कर लेते हैं, जिसके वजह से कार्रवाई नहीं करते। वहीं कार्रवाई में भेदभाव भी करने का आरोप कुछ वाहन चालकों ने लगाया है। वाड़ी शहर में करीब सात से आठ चौराहे हैं, लेकिन सुबह और शाम को छोड़ सारे दिन एक भी पुलिस चौक पर दिखाई नहीं देता। सुबह शाम भी एक ही जगह पुलिस इकट्ठा होकर अपनी ड्यूटी निभाते हैं। दिन भर यातायात पुलिस कहां पर ड्यूटी करते हैं, यह भी सवाल है। इस पर यातायात पुलिस आयुक्त ने विशेष ध्यान देकर यातायात में सुधार लाने के लिए कदम उठाने की मांग हो रही है। वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।